हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम 10th class की NCERT MATHS पढ़ रहे हैं, जिसका कि हमने चैप्टर नंबर 13 स्टार्ट किया है, SURFACE AREAS AND VOLUMES। तो मैं इसकी EXERCISE 13.3 कवर करा चुका हूँ। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप इसी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। आज मैं आपको EXERCISE 13.4 कराने वाला हूँ, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और इसके मैं क्वेश्चन नंबर 1, 2 एंड 3 आज सॉल्व कराऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज की हमारी क्लास क्या है। तो देखिए स्टूडेंट, हम एक्सरसाइज शुरू करने से पहले सबसे पहले इस एक्सरसाइज का बेसिक समझ लेते हैं कि इस एक्सरसाइज में करना क्या है। तो इस प्रश्नावली में हमें फ्रस्टम ऑफ अ कोन, ये जो आप देख रहे हो frustum of a cone, Hindi में इसको बोलते हैं छिन्नक, ठीक है, छिन्नक क्या बोलते हैं इसका? छिन्नक शंकु का, शंकु का छिन्नक पढ़ना है या फ्रस्टम ऑफ अ कोन पढ़ना है, ठीक है। तो पहले हम इसका फ्रस्टम का बेसिक देख लेते हैं कि क्या है, उसके बाद एक्सरसाइज के सवाल देखेंगे। तो आप ये देख रहे हो ये क्या बना हुआ है, एक कोन बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पर कोन में क्या होती है, ये इसकी रेडियस होती है, ये आर है। यहाँ से इसके वर्टेक्स से अगर आप ये इसका सेंटर पॉइंट मिलाते हो तो क्या आती है, ये हाइट आती है एच, और ये क्या होता है एल, ठीक है, जो कि यहाँ पर 90 डिग्री बनता है। अब कोन का कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, pi R L. Total surface area क्या होता है, pi R R plus L. Volume क्या होता है, one by three pi R square H, और एल स्क्वायर बराबर क्या होता है, R square plus H square, ठीक है। ये कोन की इंफॉर्मेशन है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अब मैंने क्या किया, कोन को यहां से मैंने क्या किया, कोन को काट दिया थोड़ा सा, ठीक है, इस शेप में मैंने कोन को काट दिया, ठीक। यहां से अगर मैं काटूंगा सर्कुलर तो ये मैंने देखो कोन को ये अलग कर दिया, ठीक है। तो कोन को हटा करके काट करके जब जो ज्योमेट्री निकल के आती है तो वो इस टाइप की ज्योमेट्री होती है, वो ऐसी दिखती है, ठीक है। आप कोन को उल्टा रख के भी काट सकते हो तो ये सिरा ऊपर हो जाएगा और ये वाला नीचे हो जाएगा। तो जब कोन को काट के कोई डिज़ाइन निकाली जाती है, जो कि आप इस तरह की डिज़ाइन देख रहे हो, तो ये क्या होता है, ये होता है फ्रस्टम ऑफ अ कोन, ठीक है। कोन से निकाल के बनाई गई जो ज्योमेट्री है, थ्री डी शेप है, वही क्या कहलाता है, फ्रस्टम ऑफ अ कोन कहलाता है, ठीक है। ये क्या कहलाता है, फ्रस्टम, इसको क्या बोलते हैं हम, फ्रस्टम बोलते हैं, ठीक। और कोन से निकला इसलिए क्या बोलते हैं, frustum of a cone. Frustum को हिंदी में क्या बोलते हैं, छिन्नक, ठीक है।
अब ऐसी ऐसी ज्योमेट्री आपने कहाँ देखी है अपने सराउंडिंग, मतलब एटमॉस्फेयर में आप कहाँ पर देखते हो इस तरह की कैसी ज्योमेट्री होती है, किस चीज़ की होती है? तो इसका एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ। देखो इस तरह का ज्योमेट्री जो होती है आपने क्या देखी होगी, ग्लास देखी होगी, ठीक है। ग्लास, ग्लास कौन सी, वो जिसमें पानी पीते हो आप, वो इसी शेप की होती है। तो कैसी होती है ना, ये सिरा ऊपर होता है, नीचे वाला, ऊपर वाला नीचे होता है। और क्या एग्जाम्पल हो सकता है, जो फ्रस्टम होता है उसका एग्जाम्पल ग्लास जो आपने देख लिया। एक होती बाल्टी, ठीक है, बाल्टी, बकेट, बकेट भी किसका एग्जाम्पल होता है, ये काय का एग्जाम्पल है, फ्रस्टम का, ठीक है। तो इस तरह की ज्योमेट्री आपने कहाँ देखी है, बकेट देख लो, ग्लास देख लो, और भी तरह के एग्जाम्पल हो सकते हैं। तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि और कौन-कौन से डिज़ाइन जो होते हैं फ्रस्टम के होते हैं, ठीक है। तो छिन्नक के बारे में ये इन्फॉर्मेशन है, ये फ्रस्टम का डिज़ाइन, ठीक है। अब हम इसके कुछ फॉर्मूले देखते हैं कि इस तरह की जो ज्योमेट्री होती है उसमें curve surface area, total surface area, volume और एल की वैल्यू कैसे निकालते हैं, ठीक है। अभी मैं ये मिटा दे रहा हूँ, ठीक। अब आप देखो इसमें ऊपर और नीचे दो सर्किल हैं, ठीक है। तो एक सर्किल यहाँ बना हुआ है, तो ये इसको हम दे देते हैं, इसको रेडियस नाम दे देते हैं आर वन, ठीक है। ऊपर भी एक सर्किल है, इसको हम नाम दे देते हैं are to. अब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो नोट है वो क्या है, <clears throat> महत्वपूर्ण बात ये है, यहाँ आर वन जो है वो ग्रेटर देन है are to से, ठीक है। देख रहे हो आप रेडियस आर वन की जो वैल्यू है are to से बड़ी है, ये बड़ा सर्किल है तो रेडियस बड़ी है, छोटा सर्किल है तो रेडियस छोटी है। So R one is greater than R two, ठीक है। ये इस तरह का फ्रस्टम है। अच्छा, R two is greater than R one भी बनता है, इसी को अगर ऊपर कर दोगे तो R two is greater than R one हो जाएगा, ठीक है। अभी हम ये वाली कंडीशन पढ़ रहे हैं। अगर मैं इसके पॉइंट को यहाँ से ये मिला दूं, ये क्या बन जाएगा, ये हाइट बन जाएगी, फ्रस्टम की हाइट, ठीक है। और ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हो, ये वाली जो लेंथ देख रहे हो स्लैंट, ये क्या कहलाती, एल, इसको बोलते हैं स्लैंट हाइट। क्या बोलते हैं, स्लैंट हाइट, ठीक है। और इसको बोलते हैं height, H E I G H T, ये हाइट। तो इसके कुछ फॉर्मूलेज अब कैसे पढ़ना है हमको, देखो ये इतने बड़े फॉर्मूले होते हैं, ठीक है, लेकिन इसको याद करने की मैं आपको बहुत अच्छी ट्रिक बताता हूँ कैसे आप इसको कोरिलेट करोगे। देखो आपको कोन के बारे में पता है, ठीक है, सारे फॉर्मूले कोन से ही निकल के आएंगे। कैसे, कर्व सरफेस एरिया।
क्या होता है यहाँ? पाई आर एल। तो यहाँ पाई और एल, पाई और एल तो ठीक है, लेकिन आर की जगह क्या दिया है? आर वन और आर टू, तो आप क्या रख दोगे? R one plus R two. बस कर्व सरफेस एरिया यहाँ पाई आर एल होता है, तो यहाँ आर की जगह क्या जाएगा? R one plus R two आ जाएगा। So pi into L bracket में R one plus R two, ठीक है। अच्छा, इसी का एक फॉर्मूला और बना सकते हो आप। ये एल मैंने ले लिया अलग से, इसमें मैंने टू का डिवाइड दे दिया, टू का इंटू कर लिया, तो टू और पाई को अगर अंदर भेजोगे तो ये क्या बन जाएगा? Two pi R one plus two pi R two. Two pi R क्या होता है? सरकमफेरेंस, सर्किल की सरकमफेरेंस। तो two pi R one C one मतलब सर्किल जो ये वन है इसकी सरकमफेरेंस, प्लस सी टू मतलब circumference of second circle C two, upon में क्या जाएगा? टू, और बाहर क्या है ब्रैकेट में इंटू एल। तो कर्व सरफेस एरिया के दो फॉर्मूले हो गए, pi L R one plus R two और L C one plus C two upon two. अब टोटल सरफेस एरिया देखिए, यहाँ क्या होता है? पाई आर और ब्रैकेट में आर प्लस एल, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है? पाई और एल ये रहेगा और आर की जगह क्या जाएगा? R one plus R two, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया का मतलब है कि ये जो सराउंडिंग वाला जो है, ये वाला जो एरिया है, ये तो आपने ले लिया, यही कर्व सरफेस एरिया है, ये कर्व सरफेस एरिया, ठीक, सी एस ए। तो कर्व सरफेस एरिया ये हमने ले लिया, pi L R one plus R two. अब टोटल सरफेस एरिया मतलब कितने सरफेस हैं टोटल, तो एक कर्व है और एक ऊपर सर्किल है, एक नीचे सर्किल है, तो टोटल में ये दोनों सर्किल भी काउंट हो जाएंगे। So pi R one square plus pi R two square, तो पाई कॉमन ले लोगे तो R one square plus R two square, मतलब टोटल सरफेस एरिया में ये सी एस ए भी काउंट होता है, ऊपर का सर्किल भी काउंट होता है और नीचे का सर्किल भी काउंट होता है। क्लियर। नेक्स्ट है वॉल्यूम। कोन का वॉल्यूम क्या होता है? One by three pi R square H. तो वन बाय थ्री पाई और एच ये सेम रहेगा। आर स्क्वायर की जगह क्या जाता है यहाँ पर? R one square plus R two square plus R one into R two. Clear है। चलिए एल देख लेते हैं। यहाँ एल स्क्वायर बराबर क्या होता है? R square plus H square. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? एल स्क्वायर बराबर, सॉरी एल बराबर होगा, ये स्क्वायर नहीं होगा, एल बराबर क्या आ जाएगा? अंडर रूट के अंदर H square plus R one minus R two का स्क्वायर, ठीक है, R one minus R two का स्क्वायर। क्यों? क्योंकि R one is greater than R two है। तो एल बराबर यहाँ पर क्या होगा? अंडर रूट के अंदर H square plus R one minus R two का स्क्वायर। तो इस तरह से आप कौन से इसको लिंक कर सकते हो और इसके फॉर्मूलों को भी आप जोड़ करके याद कर सकते हो, ठीक है। आगे समझ में। चलिए अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। प्रश्नावली तेरह दशमलव चार एक्सरसाइज के सवाल देखते हैं।
देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर वन दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर ये एल स्क्वायर नहीं है, ये एल की वैल्यू आएगी, अगर स्क्वायर लोगे तो ये रूट हट जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास। ये फॉर्मूले मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। देखिए इतने बड़े फॉर्मूले हैं, लेकिन इसके जो सवाल आते हैं डायरेक्ट आपको क्या रखना होता है, सीधे वैल्यू और आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन वाले सवाल नहीं आते, ठीक। तो क्या बोल रहा है देखो, अ ड्रिंकिंग ग्लास, अभी बताया ना मैंने, ग्लास का जो शेप होता है फ्रस्टम के जैसा होता है। A drinking glass is in the shape of a frustum of a cone of height 14 centimeter. The diameter of its two circular ends are 4 centimeter and 2 centimeter. Find the capacity of the glass. सबसे पहले मैं कैपेसिटी बता दूं, कैपेसिटी का मतलब वॉल्यूम ही होता है, ठीक है। कैपेसिटी मतलब कितनी जगह है, क्षमता, जगह मतलब स्पेस, मतलब क्या होता है, वॉल्यूम, ठीक है। तो इस सवाल में हमें एक ग्लास दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम एक ग्लास बना लेते हैं, ठीक है। ये फ्रस्टम के जैसा होना चाहिए। ये हमारा एक क्या बन गया, ड्रिंकिंग ग्लास, ठीक है। ये मैंने बना दिया frustum of a cone drinking glass, ठीक। अच्छा, इसका पैरामीटर कितना दिया हुआ है हमको, फोर सेंटीमीटर, और ऊपर वाले सर्किल का पैरामीटर है दो सेंटीमीटर। तो रेडियस ऑब्वियस है, आप समझ गए होगे, वन सेंटीमीटर हो जाएगी, और ये रेडियस कितनी हो जाएगी, टू सेंटीमीटर, ठीक है। और ये जो आप पॉइंट मिलाओगे ये क्या बन जाएगी, इस ग्लास की हाइट बन जाएगी, जो कि कितनी दी हुई है, फोर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। हमें निकालना है वॉल्यूम या कैपेसिटी, दोनों एक ही बात है, ठीक। अब देखिए आपको एग्जाम में डायग्राम बनाना है, पूरा डायग्राम का डिस्क्रिप्शन लिखना है कि बड़े सर्किल की रेडियस टू सेंटीमीटर, छोटे सर्किल की रेडियस वन सेंटीमीटर, हाइट कितनी दी है fourteen, then volume is equal to capacity या capacity is equal to volume is equal to, फिर आपको फॉर्मूला लिखना है, ठीक है, वन बाय थ्री पाई एच, फिर पूरा फॉर्मूला आपको फिर से लिखना पड़ेगा, तब आपको एग्जामिनर मार्क्स देगा। तो आप पूरा प्रेजेंटेशन अच्छे से करें, ठीक है। जो मैं यहाँ पर ये बना रहा हूँ और जो मैं बोल रहा हूँ उसको आपको लैंग्वेज में भी लिखना है, ठीक। तो one by three into twenty two by seven into height कितनी है फोर्टीन, आर वन स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू इंटू वन, इसको हम सॉल्व कर लेंगे वन बाय थ्री, सात से कट जाएगा दो बार, है ना, ये हो गया फोर्टी फोर इंटू ये कितना हो जाएगा four plus one plus two, तो कितना हो गया फोर्टी फोर इंटू।
ये जाएगा सेवन अपॉन थ्री, ये जाएगा सात चौके अट्ठाईस और दो है ना, ये तीस बटे क्या हो जाएगा तीन, तीन एकम तीन, ये हो जाएगा फिर ज़ीरो, तीन दूनी छः, दो, ये इतना आएगा सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, ये मैंने कैसे लिख दिया, आप इसको पूरा सॉल्व भी कर सकते हो। वन ज़ीरो टू प्लस इसका मतलब क्या हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है, इसका मतलब आएगा एक सौ दो दशमलव छः छः। वॉल्यूम है तो सेंटीमीटर क्यूब में आएगा। तो ये जो हो गया इस ग्लास की क्या आ जाएगी हमारे पास, कैपेसिटी आ जाएगी। क्लियर है, फर्स्ट क्वेश्चन आगे समझ में। चलिए आप सेकंड देखते हैं। यहाँ पर हमको सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या बताया जा रहा है। अगेन आप इसको एल स्क्वायर ना करके एल कर लेना। देखो क्या बोल रहा है, the slant height of frustum of a cone is four centimetre and the perimeter of its circular ends are eighteen centimetres and six centimetre. क्या दिया हुआ है, पैरामीटर्स दिया हुआ है। ठीक है, एक फ्रस्टम ऑफ अ कोन है हमारे पास, फ्रस्टम ऑफ अ कोन बना लेते हैं पहले। ये आ गया हमारे पास फ्रस्टम ऑफ अ कोन, ठीक, ये हमारा फ्रस्टम ऑफ अ कोन आ गया। ठीक है, ये क्या हो गई, उसकी रेडियस हो गई, ये हो गया आर वन, ये हो गया are to. ठीक है, हाइट कितनी दी हुई है, हाइट दी हुई है फोर सेंटीमीटर। अब देखो यहाँ पर दिया है पैरामीटर, ठीक है, सरकमफेरेंस, पैरामीटर्स दिए हुए हैं। ये जो सर्किल हैं इनकी पैरामीटर दी हुई है डायरेक्ट। क्या दी हुई है, पहले वाले सर्किल की पैरामीटर कितनी हो जाएगी, two pi R one is equal to क्या होता है, देखो क्या है, पहली है एटीन, एटीन सेंटीमीटर, यहाँ से टू पाई are to, ये कितनी दी हुई है, दी हुई है सिक्स सेंटीमीटर। तो अगर are to निकालोगे यहाँ से तो दो और पाई बटे में जाएगा, तो कितना जाएगा, दो से एक आठ दो तीन बार, तो थ्री अपॉन पाई सेंटीमीटर। यहाँ से आर वन कितना जाएगा, नाइन अपॉन पाई सेंटीमीटर। ठीक है, आर वन भी मिल गया, are to भी मिल गया। ठीक, अब देखिए स्लैंट हाइट दी हुई है, दरअसल ये मैंने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया यहाँ पर, ये फोर सेंटीमीटर जो है ये स्लैंट हाइट है, मतलब ये वाली हाइट है फोर सेंटीमीटर। ठीक है स्टूडेंट, इसको आप करेक्ट कर लेना। अब देखिए हमें क्या निकालना है, क्या बोल रहे हैं, find the curve surface area C S A. तो कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, pi L R one plus R two, और एक फॉर्मूला और क्या होता है, L C one plus C two upon two. तो मैं दोनों फॉर्मूले से बता देता हूँ आपको। पहले वाले से देख लो, फर्स्ट वाले से सी एस ए कितना आएगा, पाई इंटू एल कितना है फोर, और आर वन कितना दिया हुआ है, देखो आर वन दिया हुआ nine upon pi plus R two कितना है थ्री अपॉन पाई, ठीक है, पाई इंटू ये क्या हो जाएगा four into nine plus three twelve हो जाएगा और अपॉन में पाई, पाई से पाई कट गया, बारह चौके क्या आ गया अड़तालीस, फोर्टी एट सेंटीमीटर स्क्वायर, क्यों एरिया है। अभी पहले फॉर्मूले से बताया, अब सेकंड वाले से देख लो क्या होता है फॉर्मूला सेकंड वाला, डायरेक्ट आप लगा सकते हो C S A is equal to L मतलब स्लैंट हाइट कितना जाएगा four, C one plus C two. अब आप देख रहे हो ये जो है टू पाई आर वन, ये एक्चुअली में क्या है सरकमफेरेंस है, तो ये फर्स्ट वाले सर्कल की सरकमफेरेंस मतलब सी वन की वैल्यू डायरेक्ट दी है अठारह, और यहाँ क्या दी है सी टू की वैल्यू कितनी दी है सिक्स, तो डायरेक्ट भी रख सकते हो, तो एटीन प्लस सिक्स अपॉन टू, ये दो से कैंसिल हो गया, ये चौबीस हो गया और चौबीस दूनी क्या हो गया अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो दोनों ही फॉर्मूले से वैल्यू, अ, रखोगे तो आंसर सही आएगा आपका। अब आपको जो फॉर्मूला अच्छा लगे आप उससे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। जब क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, ये सवाल देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर थ्री अच्छा सवाल है ये, इसको आप एल कर लेना, ये एल है। A face the cap used by the Turks is shaped like a frustum of a cone. If its radius on the open side is 10 centimeter, radius at the upper base is 4 centimeter and its slant height is 15 centimeter. Find the area of material used for making it. मतलब ये एक कैप है, इस कैप का डिजाइन कैसा है, फ्रस्टम ऑफ अ कोन के जैसा है। देखो कोन के जैसा दिख रहा है ये, ठीक। तो मैं इसको थोड़ा सा अलग से एक बार और बना दे रहा हूँ ता-, ताकि आपको ये क्लियर विजिबल हो। ये कैप है, ठीक है, ये हो गया frustum of a cone type design का ये कैप हो गया हमारे पास, ठीक। अच्छा, इसके नीचे वाला जो बेस है वो क्या है, खुला हुआ है, क्योंकि कैप है, आप जानते हो कैप नीचे से खुली होती है तभी तो आप पहन पाओगे इसको, और ऊपर से क्या होती है, बंद होती है। ये एक कैप है जिसका design frustum of a cone जैसा है, तो ये क्या है, नीचे से खुली हुई है और ऊपर से बंद है। तो ये मैंने अलग से बना दिया यहाँ पर। अब देखो, if its radius on the open side is ten centimetre, खुले हुए जो सिरा है वहां से रेडियस कितनी है इसकी, टेन सेंटीमीटर। तो खुला कहाँ से, नीचे से, तो ये रेडियस हो गई टेन सेंटीमीटर, ठीक है। ऊपर वाली रेडियस कितनी है, ये है फोर सेंटीमीटर। स्लैंट हाइट ये दी हुई है, कितनी दी हुई है, फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब वो बोल रहा है find the area of material used for making it. इस तरह की जो कैप ये बनाई गई है इसमें कितना मटेरियल यूज हुआ ये बताना है, ठीक है। इसका मतलब आप समझो कि क्या बताना क्या है, मटेरियल का मतलब इसमें कितना आपको, अ, अपनी तरफ से इनपुट लगा हुआ है वो बताना है। लेकिन मैथमेटिक्स में इन चार फॉर्मूले, फॉर्मूलेज में से क्या बताना है। जब भी किसी चीज़ को बनाने के लिए पूछ रहे हैं कि कितना मटेरियल लगा हुआ है जगह की बात नहीं कर रहा, वो मटेरियल पूछ रहे हैं। तो हमेशा याद रखो इसका मतलब है आपको इसको एरिया बताना है, ठीक है। क्या बताना है? एरिया, ठीक। अब एरिया बताना तो कौन सा एरिया बताओगे? इस पूरी कैप का ही एरिया बताओगे ना आप कि कितना मटेरियल यूज हुआ, ठीक। तो कैप का एरिया मतलब कौन सा एरिया? टोटल सरफेस एरिया, ठीक है। मतलब कौन सा एरिया? टोटल सरफेस एरिया। जितना जितना एरिया आपको दिख रहा है वो सब एरिया बताना है। पर यहाँ पर एक खास बात और क्या है कि जब हम फ्रस्टम ऑफ अ कोन लेते हैं तो ये जो टोटल सरफेस एरिया आप निकालते हो, तो पहले क्या निकालते हो? कर्व सरफेस एरिया। तो हमें निकालना है टोटल सरफेस एरिया अगर, तो हमें क्या लेना पड़ेगा पहले? कर्व सरफेस एरिया, मतलब ये जो <clears throat> ये जो आउटर पाथ होता है ये लेना है हमको, ठीक है। आउटर एरिया, ये वाला एरिया लेना है, तो ये कर्व सरफेस एरिया हो गया। फिर हम क्या लेते हैं? ऊपर का एरिया प्लस नीचे का एरिया, मतलब ऊपर वाले सर्किल का एरिया और नीचे वाले सर्किल का एरिया। तो यहीं पर आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। ये जो ऊपर वाला सर्किल है ये तो बंद है, जो कैप है वो ऊपर से क्या है? बंद है, लेकिन नीचे से क्या हुई है? खुली हुई है। तो ऊपर वाला सर्किल का एरिया तो आएगा पाई are to square, लेकिन नीचे वाले का जो पाई आर वन स्क्वायर होता है वो नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये क्लोज नहीं है ना। क्लोज होता तब हम इसका क्या करते, नीचे का एरिया लेते। खुली हुई है कैप, इसलिए हम नीचे का एरिया नहीं लेंगे, हम सिर्फ ऊपर का एरिया लेंगे। तो टोटल सरफेस एरिया में हम क्या क्या जोड़ेंगे? कर्व सरफेस एरिया प्लस ऊपर वाले सर्किल का एरिया, मतलब pi R two square. Pi R one नहीं लेना हमको, ठीक है। क्यों नहीं लेना? क्योंकि नीचे से कैप क्या है? खुली हुई है। क्लियर? तो सी एस ए मतलब क्या आ जाएगा यहाँ पर? पाई एल है ना, R one plus R two plus pi R two का स्क्वायर। देखो दोनों में पाई कॉमन है, पाई कॉमन निकालिए। एल की वैल्यू कितनी है देखो पंद्रह, R one plus R two मतलब four plus ten plus pi common हो गया, आर टू स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर, ठीक है। ये आ गया पाई। इसको सॉल्व कर लो, दस और चार चौदह हो जाएगा, पंद्रह गुणे चौदह प्लस सोलह, ठीक है, यही आएगा है ना, ट्वेंटी टू बाय सेवन। ये कितना हो गया, पंद्रह चौके साठ, छः बचा, पंद्रह के पंद्रह और छः इक्कीस, प्लस ये हो गया सोलह, ठीक है। इसको आप ऐड कर लेना, छः दो और ये दो, कितना हो जाएगा ये बाईस बटे सात। अब इसको थोड़ा और कैलकुलेट कर लेते हैं, <clears throat> यहाँ कर दे रहा हूँ मैं। दो सौ छब्बीस में बाईस का गुणा करोगे, दो छंग बारह, एक, दो दूनी चार और एक पाँच, ठीक है, और दो दूनी चार, ठीक है, ये टू फाइव फोर ये आएगा two seven nine four, upon में क्या जाएगा सेवन। अब सात से इसको भाग दे दो, सात सत्ताईस उनचास, सात एकम सात, फिर जीरो, दो बटे सात, मतलब ये आएगा सात सौ दस, इसका भाग देना, ये प्लस जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा, सात दूनी, सात दूनी चौदह, छः बचेगा, सात आठ छप्पन, है ना, सात साठ हो गया, मतलब सात सौ दस दशमलव दो आठ। अब एरिया है तो काय में आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में। क्लियर? तो इसमें मटेरियल कितना यूज हो रहा है इस कैप को बनाने के लिए, सात सौ दस दशमलव दो आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। यूनिट लिखना बहुत ज़रूरी है, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हो सात सौ दस सही दो बट्टे सात सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर स्टूडेंट, आ गया समझ में? पर फिर भी अगर आपको लग रहा है कि कहीं पर आपको कोई डाउट रह गया है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। So thanks for watching. For more update please like, share and subscribe.